हेलो एवरीवन, आज मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि अपने instagram अकाउंट को प्रोफेशनल अकाउंट या business account जो भी कह लो, उससे तुम personal account में कैसे उसे वापस ला सकते हो new update के बाद। क्योंकि पहले क्या होता था, यहाँ पे थ्री लाइन पे यहाँ देख सकते हो मेरा प्रोफेशनल डैशबोर्ड दिख रहा है, मतलब प्रोफेशनल अकाउंट है, ठीक है। तो थ्री डॉट पे क्लिक करके यहाँ पे पहले सेटिंग बसाता था। सेटिंग पे आने के बाद यहाँ पे यहीं पे कहीं अकाउंट का ऑप्शन आता था। अभी तो यहाँ अकाउंट प्रिवेसी है, तो अगर तुम यहाँ प्राइवेट अकाउंट करोगे तो लिख देगा कि business account प्राइवेट नहीं हो सकता है, तो ये तो अलग है। और यहाँ पे अकाउंट लिखा होता था, उसके बदले अब यहाँ पे अकाउंट सेंटर आ गया है। और यहाँ भी ऐसा कुछ नहीं है कि जहाँ से तुम अपना प्रोफेशनल अकाउंट को personal account में स्विच कर सको। तो उसके लिए तुम्हें क्या करना है मैं वही बताऊंगा इस वीडियो में, तो वीडियो में बने रहो। चलते हैं, बताते हैं तुम्हें कैसे होता है। तो उसके लिए तुम्हें यहाँ पे क्लिक करना है, इसके बाद फिर से तुम्हें थ्री लाइन पे क्लिक करना है, फिर सेटिंग एंड प्रिवेसी पे क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ तक तो सेम है, इसके आगे जो चेंजेस आया है new update के बाद वो मैं बताता हूँ। अब पिछले वीडियो में तुम लोगों ने देखा था कि यहाँ पे एक ऑप्शन था, यहाँ से तुम आ, यहाँ पे एक ऑप्शन था, वहाँ पे वहाँ से तुम अपना personal account को business account में कन्वर्ट कर लिया, लेकिन अब उसके बाद ये वाला हट गया है। तो उसके लिए तुम्हें क्या करना है, यहाँ देखो नीचे business tool and control, यहाँ पे क्रिएटर टूल एंड कंट्रोल भी हो सकता है और business tools and control भी हो सकता है, एज़ पर your profile. तुम अपना क्रिएटर चूज़ किए हो या फिर business चूज़ किए हो, तो तुम्हें यहाँ business टूल एंड कंट्रोल पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखो नीचे में यहाँ पे स्विच अकाउंट टाइप यहाँ पे आया हुआ है, तो यहाँ पे क्लिक करो, switch to personal account, switch to creator account. तो यहाँ पे स्विच टू personal account पे क्लिक करो और स्विच टू personal account यहाँ पे क्लिक करके अपने अकाउंट को पर्सनल बना लो। अब यहाँ तुम्हारा पर्सनल हो गया है अकाउंट। अब यहाँ देखो तुम्हारा personal account हो गया है। अब तुम यहाँ से अपने अकाउंट को प्राइवेट भी कर सकते हो। ये देखो अपना अकाउंट को तुम अब प्राइवेट भी कर सकते हो, personal account में तुम्हारा हो चुका है। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही किसी ट्रिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।